Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर आपका पीसी स्लो बूट होता है या फिर ऑन होने में काफ़ी टाइम लेता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ इजी स्टेप्स बताऊंगा जिसे फॉलो करने के बाद में आपका वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। सबसे पहले आपको ओपन करना है task manager. Task manager open करने के बाद में आपको लेफ़्ट साइड में एक ऑप्शन दिखेगा स्टार्टअप ऐप्स का। आ, यहाँ पे स, यहाँ पे सभी आपके एप्लीकेशंस हैं। जिस एप्लीकेशंस का आपका यूज़ नहीं है वो एप्लीकेशन आपको यहाँ से डिसेबल करना है। जैसे मान लीजिए मेरा ये माइक्रोसॉफ्ट टीम है, मुझे स्टार्टिंग में इसकी नीड नहीं है, तो मैं इस पर सिंपली राइट क्लिक करूँगा और मुझे यहाँ से सिंपली डिसेबल पे क्लिक करना है, तो ये एप्लीकेशन आपका डिसेबल हो जाएगा। इसे करने से क्या होता है, जब भी हमारा सिस्टम ऑन होता है तो ऑन होने के बाद में ये सभी process single one by one ये स्टार्ट होते हैं, जिसकी वजह से हमारी रैम यूसेज बढ़ जाते हैं और हमारा फिर सिस्टम स्लो बूट होता है। तो जिस एप्लीकेशन का आपको नीड नहीं है वो एप्लीकेशन को आप यहाँ से सिंपली डिसेबल कर सकते हैं। हम नेक्स्ट स्टेप्स की बात करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, आप विंडो प्लस आर करेंगे तो आपका यहाँ पे रन कमांड ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है एम एस कॉन्फ़िग। जैसे ही आप एम एस कॉन्फ़िग टाइप करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ से एंटर करना है और एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पे एक एम एस कॉन्फ़िग का टैब दिख जाएगा। उसके बाद में आपको आना है बूट पे। जैसे ही आप बूट ऑप्शन पे आएंगे तो आपको यहाँ पे आना है एडवांस बूट, एडवांस ऑप्शंस पे। एडवांस ऑप्शन पे आने के बाद में आपको एक यहाँ पे दिख रहा होगा नंबर ऑफ प्रोसेसर्स। जैसे ही आप नंबर ऑफ प्रोसेसर्स पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ये हाईएस्ट नंबर है आप इसको सेलेक्ट सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद में आपको सर्विसेज पे आना है और आपको यहाँ से हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विस को क्लिक करके यहाँ से हाइड करना है। ये क्लिक करने के बाद में आपकी जो माइक्रोसॉफ्ट सर्विस मीन्स की जो आपकी विंडोज़ की सर्विस है जिसे आपको स्टॉप नहीं करना, वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाएंगी और आपकी ये थर्ड पार्टीज़ के एप्लीकेशंस हैं जिनको आपको डिसेबल्ड करने हैं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे सभी आपके एप्लीकेशंस हैं, जिस एप्लीकेशन का आपको काम नहीं है भी एप्लीकेशन को यहाँ सिंपली डिसेबल्ड ऑल पे क्लिक करके इसको डिसेबल्ड भी कर सकते हैं। अगर आपको एक single by one by one करना है तो आपको यहाँ से यहाँ पे अनटिक करना है। अनटिक करने के बाद में ये एप्लीकेशन आपका डिसेबल्ड हो जाएगा। उसके बाद में आपको सिंपली यहाँ से अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद में आप यहाँ से ओके कर देंगे। ओके ओके करने के बाद में आपको यहाँ रिस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, बट अभी आपको सिस्टम रिस्टार्ट नहीं करना। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप की बात करते हैं। तो आपको अगेन विंडो प्लस आर करेंगे तो आपका रन कमांड ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको टाइप करना है कंट्रोल। जैसे ही आप कंट्रोल टाइप करेंगे और यहाँ से आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में आपके पास एक ऐसा टैब आ जाएगा और यहाँ से आपको आना है पावर ऑप्शंस पे।
पावर ऑप्शंस पे आने के बाद में आपको आना है choose what the power button do. आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको टॉप में एक ऑप्शन दिखेगा change settings that are currently unavailable. आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी सेटिंग ऑन हो जाएगी। जैसे कि मैंने यहाँ पे टर्न ऑन fast startup किया हुआ है, आपको भी यहाँ पे simply turn on fast startup पे क्लिक करके आप में कुछ ऐसा होगा, आप इसको क्लिक करके इसको ऑन करके आपको यहाँ से सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। अभी भी आपको सिस्टम रिस्टार्ट नहीं करना है, कुछ और भी स्टेप्स हैं उसे फॉलो करने के बाद में ही आप उसको रिस्टार्ट करिएगा। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट स्टेप की। नेक्स्ट स्टेप में आपको राइट क्लिक करना है अपने पीसी पे और यहाँ से आप आ जाएंगे शो मोर ऑप्शंस पे और यहाँ से आप आ जाएंगे मैनेज पे। मैनेज पे आने के बाद में उसके बाद में आपको मैनेज के एक टैब आ जाएगा और यहाँ से आपको आना है डिवाइस मैनेजर पे। डिवाइस मैनेजर पे आने के बाद में आपको क्या करना है, आप जो भी ग्राफिक्स कार्ड लगी हैं आप उसको सिंपली, जैसे मेरे में इंटेल की है तो आप इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको आना है अपडेट ड्राइवर। जैसे ही आप अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करेंगे तो आपको अपने ड्राइवर को अपडेट रखना है। मीन्स अगर आप में एनवीडिया है तो आप उसको एनवीडिया को अपडेट रखेंगे प्रॉपर। क्या होता है जब लेटेस्ट ड्राइवर आते हैं तो हमारा सिस्टम स्लो हो जाता है। जैसे ही लेटेस्ट ड्राइवर को हम अपडेट करते हैं तो हमारे परफॉर्मेंस में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आ जाता है और उसके बाद में हमारा पीसी थोड़ा स्मूथ वर्क करता है। तो इसके लिए हम क्लिक करेंगे सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स। जैसा कि मैंने ऑलरेडी ड्राइवर को अपडेट कर रखा है, अगर आप में ड्राइवर अपडेट नहीं होगा तो आप browse my computer for drivers करके आप नेक्स्ट करेंगे तो आपका यहाँ से मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, जैसा कि आप देख रहे हैं। अगर और लेटेस्ट ड्राइवर आप में अपडेट नहीं होगा तो आपका यहाँ पे आ जाएगा, थोड़ा सा टाइम लेगा, आपका ड्राइवर भी अपडेट हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो नेक्स्ट स्टेप में आपको आना है स्टार्ट पे और आप आएंगे सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको क्या करना है, अपने विंडोज़ के अपडेट को प्रॉपर आपको अप टू डेट रखना है विंडो। जैसे कि मैं विंडोज़ अपडेट पे आऊँगा और मैं चेक फॉर अपडेट करूँगा, तो मैंने भी कुछ टाइम पहले ही किया था, ये मेरा विंडो अपडेट है। आपका एक और ऑप्शन मिल जाता है यहाँ से एडवांस ऑप्शंस पे आपको ऑप्शनल अपडेट पे आना है। आपको यहाँ से भी सब जितने भी आपके यहाँ अपडेट शो करेंगे सभी अपडेट को आपको प्रॉपर अप टू डेट रखना है। उसके बाद मैं विंडोज़ अपडेट में देखता हूँ, थोड़ा सा टाइम लेगा। विंडोज़ अपडेट चेक कर रहा है। चेक करने के बाद में आपका यहाँ पे जो भी न्यू अपडेट आए होंगे आपको उसको प्रॉपर डाउनलोड भी करना है, प्लस इंस्टॉल भी करना है रिस्टार्ट नाउ करके। अगर उसके बाद भी अगर आपका ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, आपको आना है अपने सिस्टम पे। सिस्टम पे आने के बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिख जाएगा रिकवरी। रिकवरी पे आने के बाद में आपको अपने पीसी को एक बार रीसेट कर लेना है और रीसेट ऐसे करना है जैसे कि कीप माई फाइल्स करके। तो कीप माई फाइल्स में क्या होगा, ऐप्स और सेटिंग्स इसके रीसेट हो जाएंगे, बट आपकी जो ड्राइव में फाइल्स रखी हैं, डेस्कटॉप पे फाइल्स रखी हैं, वो फाइल्स आपकी नहीं जाएंगी। आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं।
और मुझे आप लोग का भी सपोर्ट चाहिए। Okay, thank you.